बुधवार को सुबह सुबह एक वृद्ध का शव मिलने से वाड़ी में सनसनी फैल गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार मृतक धम कीर्ति नगर निवासी रविंद्र राव बापूराव बारबदे पिछहत्तर साल बताया गया।
मृतक हमेशा की तरह वाड़ी एमआईडीसी टी पॉइंट पर शिव मंदिर परिसर में बैठता था। बुधवार को सुबह छह बजे मंदिर में जाने के लिए घर से निकला। कुछ लोगों को नौ बजे के दरमियान मृतक दिखाई दिया। ग्यारह बजे के दौरान राहुल कॉम्प्लेक्स के पहले माले की गली में शव पड़ा दिखाई दिया। रविंद्र राव को किसी ने मारने का अनुमान लगाया जा रहा है। उसके दाएं आंख व उंगली को मामूली चोट है, वहीं उसके कपड़े निकले हुए थे। पीछे का हिस्सा घिसा हुआ था। घटना की जानकारी मिलते ही वाड़ी पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। शव का पंचनामा किया। मृतक की लड़की ने पुलिस में शिकायत की, वहीं पुलिस गहराई से जांच कर रही है। शव पर मिले कुछ निशान से हत्या होने की आशंका जताई जा रही है। अब हत्या है या नैसर्गिक मृत्यु, यह जांच का विषय है। खबर लिखे जाने तक वाड़ी पुलिस में मामला दर्ज होने का था। आगे की जानकारी पुलिस निरीक्षक प्रदीप रायनेवार के मार्गदर्शन में शुरू है। शहर में लगाए गए सरकारी सीसीटीवी कैमरे बंद होने से घटना का पता नहीं लग सका। पुलिस ने सुबह से ही सीओसी के कैमरे को खंगाला, लेकिन पुलिस को निराशा हाथ लगी। क्राइम पर नियंत्रण के लिए कैमरे लगाए गए, लेकिन प्रशासन की लापरवाही के कारण कैमरे बंद पड़े हैं। यदि कैमरे शुरू होंगे तो घटना को अंजाम देने वाले तुरंत मिल जाएंगे। वाड़ी से INBCN NEWS के लिए सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।